राधे राधे दोस्तों, नमस्ते। कैसे आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी एकदम बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। और हम भी अच्छे हैं। थोड़ा तबीयत डाउन चल रहा है अभी मेरा, आवाज़ से आप लोगों को पता चलेगा कि कैसा मेरा तबीयत है, थोड़ा आवाज़ भारी है। तो देखिए, आज हम कोई वीडियो वगैरह उतना नहीं बनाए हैं, सिर्फ एक ये रेसिपी का वीडियो आप लोगों को दिखा रहे हैं। तो कैसा लगता है रेसिपी का वीडियो देखिएगा, और अच्छा लगता है तो लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अच्छा लगता है कमेंट में बताइएगा। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और ये लिए हैं हम ओट्स। ये ओट्स रखा हुआ था, कुछ दिन का था ये, ज़्यादा दिन हो जाने से फिर ये ख़राब होने लगता है, तो सोचे चलो इसका यूज़ करके ख़त्म कर देते हैं। तो ऐसे तो रखा हुआ था, तो बच्चे लोग खाना नहीं पसंद करते हैं इसको, तो सोचे चलो इसका लड्डू बनाते हैं। तो ये ओट्स ले लिए, उसको हल्का सा भून लिए हैं, ज़्यादा नहीं भूनना है, हल्का सा भून लिए, उसको भून के ठंडा होने रख दिए हैं। और ये गुड़ चाहिए हमको, और जब तक मेरा ओट्स ठंडा हो रहा है तब तक ये गुड़ को हम काट लेते हैं। ऐसे चाकू से ईज़िली अच्छे से कट जाता है। देखिए थोड़ा सा बड़ा चाकू रहने से तब तो और जल्दी कट जाएगा, ये मेरा थोड़ा छोटा चाकू है, तो जितना सा चाहिए हमको इतना सा कट कर लेते हैं। और इसको काटते काटते मेरा ओट्स भी देखिए इधर ठंडा हो गया था, तो इसको हमको मिक्सी में पीसना है, थोड़ा सा इसका पाउडर करना है, पूरा फाइन पाउडर नहीं करना है, हल्का दरदरा ही रहेगा। और इसमें ड्राई फ्रूट्स देने के लिए सिर्फ किशमिश लिए हैं थोड़ा सा, और यह है गुड़, इसको देखिए इतना सा काट के रख लिए। और किशमिश को ना बीच से दो दो टुकड़ा काट लिए हैं, और कोई भी नहीं दे रहे हैं ड्राई फ्रूट्स, सिर्फ किशमिश दे रहे हैं। आपको जो पसंद है वो डाल सकते हैं। तो इसको चलिए पीसते हैं मिक्सी में, थोड़ा थोड़ा दो बार में करके ये पिसा जाएगा मेरा। और पूरा फाइन पाउडर नहीं करना है, बस हल्का चला चला के इसको देखिए दरदरा करके पीस लिए हैं, ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं लड्डू। तो पहले बनाएंगे चाशनी, और आप चाहें ना तो इसमें कच्चा गुड़ भी मिक्स करके इसका लड्डू बनाया जाता है, लेकिन हम वैसे नहीं बना रहे हैं, चाशनी का बना रहे हैं। और चाशनी वाला ना कुछ दिनों तक अच्छा रहेगा, और कच्चा गुड़ डाल के बनाने से उसमें घी भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, और ये बगैर घी के भी बन सकता है। तो हम बिना घी का यूज किए हुए बना रहे हैं, सिर्फ चाशनी से। तो थोड़ा सा गुड़ जलने लगेगा तो इसमें इसके लिए डाल देते हैं, ज़रा सा पानी डाले हैं और पानी डाल के अच्छे से चलाएंगे। इसका एक चाशनी तैयार करना है हमको। और चाशनी ना ज़्यादा हार्ड नहीं करेंगे, बस एक तार का चाशनी हो जाएगा, बस उतना सही चाहिए हमको। तो पहले इसमें उबाल आने देते हैं। देखिए चाशनी अच्छे से खौलने लगा है, और इसमें इलायची पाउडर सब भी हम नहीं डाले हैं, आप आपको पसंद है तो डाल सकते हैं इसमें। और देखिए एक तार का चाशनी अब होने ही वाला है, हो ही गया है लगभग अब ये। देखिए अच्छे से एक तार जैसा गिर रहा है। तो अब इसमें ना चाशनी में ही मिलाएंगे ये ओट्स का आटा हम।
एक तार का चाशनी देखिए मेरा हो गया, अच्छे से गिर रहा है। तो अब इसमें मिलाते हैं आटा। और ये आटा ना एक बार ही सारा नहीं डाल देना है थोड़ा थोड़ा करके इसमें मिक्स करेंगे। एक बार डाल देंगे ना तो फिर मिक्स करने में दिक्कत होता है और गुलठी भी हो जाता है। तो इसको ना अच्छे से ऐसे मिलाते हुए इसको मिक्स कर लेंगे और ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जितना आटा था और मेरा गुड़ था पूरा परफेक्ट हो गया, ना ज़्यादा चाशनी ज़्यादा हुआ ना आटा ज़्यादा हुआ या कम हुआ, एकदम बराबर हो गया मेरा। तो सारा आटा डाल दिया, अब इसको अच्छे से यहाँ पे मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा हार्ड हो गया है और गैस अभी ना एकदम धीमी आंच पे करके रखे हैं, गैस ऑन ही है मेरा, बंद नहीं किए हैं। अच्छे से मिक्स हो जाएगा ये तो गैस बंद कर देंगे। और इसको देखिए अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। थोड़ा सा यहाँ पे कड़ा आँच चाहिए और ये जो किशमिश काट के रखे थे इसको भी यहाँ पे डाल देते हैं, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसको गरम गरम ही इसका लड्डू बनाना है, अगर छोड़ देंगे तो फिर ये चाशनी है ना तो जमने लगता है। और अगर आप चाहें तो इसको बर्फ़ी टाइप में भी ट्रे में जमा के इसको चाकू से काट सकते हैं, वैसे भी ठीक है, लड्डू भी बना सकते हैं। तो चलिए अब बनाते हैं इसका लड्डू। और ये काफ़ी गर्म है तो हाथ थोड़ा सा जलने लगता है, ध्यान रखना है हाथ का। और हाथों में पानी लगा के और इसको अच्छे से लड्डू बनाते हैं। और आप इसमें चाहे ना चाशनी में थोड़ा सा घी भी डाल सकते हैं ताकि लड्डू सॉफ्ट बना रहे। तो इसी तरह देखिए सारा लड्डू बनाकर तैयार करते हैं। और अगर बच्चे या बड़े किसी को भी ओट्स तो जल्दी किसी को पसंद होता ही नहीं है। और मेरे घर में भी कुछ ऐसा ही है, जल्दी पसंद नहीं आता है बच्चे लोगों को। तो ये काफ़ी दिनों से रखा हुआ था, अब इसका डेट भी टाइम भी इसका हो जाता है तो फिर ये चीज़ें ख़राब होने लगती है। तो सोचे चलो इसको बना के इसका यूज़ कर देते हैं। तो सिर्फ आज ये लड्डू का ही रेसिपी दिखा रहे हैं और तबीयत वगैरह थोड़ा सा ठीक नहीं चल रहा है, इसलिए वीडियो नहीं बना पा रहे हैं। तो सोचे चलिए आज एक रेसिपी का वीडियो दिखाते हैं। तो ये मेरा लड्डू बनकर हो गया सारा तैयार और कितना यम्मी लग रहा है देखने में। अगर एक लड्डू खा लेते हैं तो बस है, ज़्यादा नहीं खा पाइएगा, एक लड्डू में बस हो जाएगा। एक लड्डू खा के उसके बाद दूध पी लीजिए, बस हो गया सुबह का नाश्ता। और ये एक लड्डू का ये एक मुट्ठी ओट्स अगर बनाए तो एक कटोरी से ज़्यादा बनता है उसका खीर वगैरह बनाने से। तो लड्डू का रेसिपी कैसा लगा आप लोग को बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, Radhe Radhe.